बच्चों ये तुम लोग क्या कर रहे हो दीदी हम लोग गेंद से खेल रहे हैं दीदी जब हम गेंद को लोग रहे हैं तब वह चलते चलते पहले धीरे होती है फिर रुक जाती है हाँ दीदी ऐसा क्यों हो रहा है तुम्हारी गेन चलते चलते इसलिए रोक रही है कि गेन पर कोई एक और बल लग रहा है जो तुम्हारी गेन को चलने से रोक रहा है जानते हो बच्चों इस बल को क्या कहते हैं? नहीं दीदी इस बल को घर्शर बल कहते हैं वस्तु की गती का गिरोध करने वाले बल को घर्शन बल कहते हैं घर्शन बल की दिशा सदय वस्तु की गती की दिशा के विपरीद होती है दीदी ठीक से नहीं समझ में आया सुनीता तुम्हें समझ में आ गया? नहीं दीदी लाओ गेन मुझे दो जब हम गेंद को लुड़काते हैं तो गेंद पर एक बल इसके विपरीद दिशा में लगता है अगर मानो हम गेंद को पूरत से पश्चिम की ओर लुड़का रहे हों तो गेंद पर एक बल पश्चिम से पूरत की ओर लगेगा और जब एक ही वस्तूप पर दो बल विप्रीत दिशाओं में लगते हैं तो चलती हुई गेंद रुख जाती है इसी वज़ा से तुमारी गेंद चलते चलते रुख रही है आप समझ में आ गया कि तुमारी गेंद चलते चलते क्यों रुख रही है? हाँ दीदी अब हम तुम लोगों को घर्शन बल कुछ और प्रेयो करके दिखाएंगे सुनीता ये सत्य चूके देखो कैसी है? दीदी ये तो चिकनी है रमेश तुम ये सत्य चूके देखो तो कैसा है? दीदी ये तो खुरदूरी है अब तुम लोग अपनी अपनी गेन लेके जरा इन सत्वों पे लुड़का के देखो तुम लोगों ने क्या देखा? दीदी मेरी गेन कंदूरी तक गई दीदी मेरी गेन रमेश की गेन से ज़्यादा दूर गई रमेश तुम्हारी गेन खुर्दुरी सतह पे चल लगाती है जिससे कि गेन की चलने का विरोध होता है इसलिए तुम्हारी गेन कम दूरी तक चली सुनीता की गेन इस चिकनी सतह पे चल लगाती है और जिससे कि ये गेन अधिक दूरी तक जा रही है तो दीदी क्या इसलिए हम चिकनी पर्स पर फिसल जाते हैं? हाँ विर्कुल ठीक, चिकनी सतह पे हम लोग इसलिए फिसल के गिर पड़ते हैं रमेश तुमने कभी बालू में चलके देखा है? जी दीदी बालू में चलने से क्या होता है? हम लोग कटनाई से चलते हैं इसलिए क्यों कि बालू की सतह खुर्दरी होती है और वो हम पे अधिक घर्शनबल लगाती है और हमारे चलने का विरोध करती है इस प्रयोग से हमने क्या सीखा कि घर्शनबल वस्तु की सतह पर निर्भर करता है अगर सतह चिकनी है तो घर्शनबल का मान कम होगा और अगर सतह खुर्दरी है तो घर्शनबल का मान अधिक होगा अब समझ में आ गया? जी दी दी अब हम तुम लोगों को घर्शनबल के कुछ और प्रयोग करके दिखाते हूं रमेश ये गुटका लो इसको खीच के देखो अब इस पर ये भार और रखो अब इसे खीचो अब इस पर ये भार और रख के खीचो तुमको बार बार खीचने में कुछ अंतर महसूस हो रहा है जी दी जैसे जैसे आपने भार बढ़ाया वैसे वैसे खीचने में अधिक बल लग रहा है तो क्या दीदी इसलिए भारी वस्तु खीचने में अधिक बल लगाना पड़ता है क्योंकि भारी वस्तु पे घर्शन बल अधिक लगता है इसलिए भारी वस्तु को खीचने में हमें अधिक ताकत लगानी पड़ती है अधिक होने से घर्षर बल का मान भी अधिक हो जाएगा अर्थार वस्तु पर लगे घर्षर बल का मान वस्तु के भार पर भी निर्भर करता है अच्छी तरह से ये बात समझ में आ गई तुम लोगों को अब हम घर्षर बल के बारे में कुछ और भी बताएंगे प्रयोग में बॉल को लुड़का के देखा दूसरे प्रयोग में हम गुटके को खीच रहे हैं दोनों स्थितियों में घर्षन बल का मान अलग-अलग है जब हम गेंद को लुड़काते हैं तो लुड़कने में लगे घर्षन बल को लोटनिक घर्षा कहते हैं दीदी सरकने में लगे बलको सरकने में लगे घर्षन बलको सरपी घर्षन कहते हैं इन दोनों का मान अलग-अलग होता है अब इस ट्रक को तुम देखो इस ट्रक में ये पहिये लगे हुए हैं दीदी ट्रक में पहिये क्यों लगा जाते हैं ट्रक में पहिये लगाने से ट्रक को चलाना आसान होता है अगर इस ट्रक के पहिये निकाल लिए जाए तो क्या तुम इस ट्रक को आसानी से चला सकते हो नहीं दीदी परन तु ऐसा क्यों होता है पहिये ऐसा इसलिए होता है कि पहिये और धुरी के बीच में एक घर्शन बल होता है घर्शन बल जितना कम होता है पहिये को चलाने में उतनी ही आसानी रहती है इसी सिध्धान्त पे बाल बेरिंग वगेरा बनाय जाते हैं बाल बेरिंग में छोटी छोटी गोलियां पहिये और धुरी के बीश में लगाई जाती है जिससे कि इन गोलियों पर पहिया लुड़ता हुआ चलता है लोटनिक घर्षन सरपी घर्षन से कम होता है इसी लिए पहिये की वज़ा से वस्तु को चलाना आसान होता है अब तो तुम लोग घर्षन बलक के बारे में अच्छी तरह से जान गए होगे घर्षन बलक से बच्चों कुछ फायदे भी है और कुछ हानिया भी है सबसे पहले हम तुम्हें घर्षन बलक के फायदे के बारे में बताएंगे रमेश तुमने साइक्किल चलाई है जी दी साइक्किल को रोकने के लिए तुम क्या करते हो दीदी हम ब्रेक लगाते है ब्रेक लगाने से क्या होता है ब्रेक लगाने से तुम्हारी साइकिल रुख जाती है दीदी ऐसा क्यों होता है ब्रेक लगाने से पहिये और धुरी के बीच में घर्शन बल अधिक हो जाता है जिससे की साइकिल रुख जाती है और घर्शन बल के और भी फायदे हैं घर्शन बल की वज़ा से ही हम जमीन पे खड़े रह पाते हैं अगर हमारे पैर और भूमी के बीच में घर्शन बल ना हो तो हम खड़े नहीं रह सकते हैं घर्शन बल से कुछ हानिया भी है हानिया तुम लोग जानते हो बच्चों क्या है? नहीं दीदी घर्शन बल वस्तु की गती का दिरोध करता है घर्शन बल से मशीन में कुछ तूट फूट होती है घर्शन बल से मशीन भारी चलती है और उसको चलाने में हमें ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है दीदी हम घर्शन बल को कैसे कम कर सकते हैं? गषण बल को कम करने के लिए हम अगर उसकी सताओ को चिकना कर दें तो गषण बल कम हो जाता है सुनीता, तुमने केरम खेला है? हाँ देदी उटको सरकाने के लिए तुम क्या करती हो? देदी, हम नहीं पावडर तो डालते हैं पर ये नहीं पता कि क्यों डालते हैं पाउडर डालने से केरम बोट की सतय चिकनी हो जाती है और केरम बोट की सतय और बोट के बीच में लगने वाला घर्शन बल कम हो जाता है जिससे गोट आसानी से फिसलती हुई चली जाती है घर्शन बल को कम करने के और भी तरीके हैं जैसे कि हम मशीनों में तेल डालते हैं माता जी को सिलाई मशीन चलाते देखा है? अरे हाँ दिदी, जब हमारी माता जी कपड़े सिलने के लिए सिलाई निकालती है जब मशीन भारी चलने लगती है तो उसमें तेल डालती है मशीन में तेल डालने से उसके बीच का जो घर्शन बल है वो कम हो जाता है और मशीन को चलाने में आसानी होती है हम घर्शन बल बढ़ा भी सकते हैं? हाँ, हम घर्शन बल का मान बढ़ा भी सकते हैं अगर चिकनी सतह को खुर्दुरा कर दिया जाए हम चिकनी सतह को खुर्दुरा कैसे बना सकते हैं चिकनी सतह को खुर्दुरा करने के लिए हम उस पे मिट्टी डाल दें या बालू डाल दें तो चिकनी सतह खुर्दुरी हो जाती है इसलिए बरसात में जब गीली सड़क होती बहुत चिकनी होती है तो उसपे बालू डालके या मिट्टी डालके सडक पे का घर्शन बल बढ़ाया जाता है जिससे कि उसपे वाहन आसानी से चल सके तो तुम लोग घर्शन बल के बारे में अच्छे से समझ गये होगे हाँ दीदी सुनीता घर्शन बल किसे कहते हैं वस्त अब तुम लोग अपने आज पास की चीजों में घर्शन बल के बारे में अध्यन करना उनके क्या उप्योग हैं क्या फायदे हैं और क्या हानिया और क्या है पास क्या हैं और कि अंद भारे में ऑास का उनके क्या आजून बल करना इहां भारे आजो हैं क्या Sounds